हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल रोमिंग पाल पर। मैं हूं Ankit pal. आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप मेघालय या Assam जाने का प्लान कर रहे हैं तो आप कैसे एक बजट तरीके से मात्र दस से बारह हज़ार रुपये में पाँच दिन का ट्रिप प्लान कर सकते हैं मेघालय पूरा घूमने के लिए। एग्जैक्टली ऐसा ही मैंने भी किया था और इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें फ़्लाइट tickets Delhi से गुवाहाटी तक के भी इंक्लूडेड हैं। शॉक्ड? मैं आपको बताता हूँ डिटेल्स कैसे कर सकते हैं ये आप भी। इसमें बस एक छोटा सा ट्रिक ये है कि अगर आप गुवाहाटी जा रहे हैं तो आपको किसी ऐसे बैंक का क्रेडिट कार्ड यूज़ करना होगा जो आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स देता हो। मेरे पर्टिकुलर केस में मैं H D F C bank का क्रेडिट कार्ड यूज़ करता हूं, जिसमें मेरी हर स्पेंड पे मुझे मिलते हैं कुछ रिवॉर्ड पॉइंट्स। और जैसा आप स्क्रीन पे भी देख पा रहे होंगे कि आप उनकी साइट से जाकर उन रिवॉर्ड पॉइंट्स को रिडीम करके फ्लाइट टिकट्स बुक कर सकते हैं। अगर आप नॉर्मली देखेंगे तो नॉर्मली आपको दिल्ली से गुवाहाटी का आने जाने का टिकट साढ़े पाँच से छः हज़ार रुपये के बीच में मिल जाता है, लेकिन अगर आप एच डी एफ सी की साइट से बुक करते हैं तो उस केस में आपको ये टिकट पे सेवेंटी परसेंट तक का डिस्काउंट मिल सकता है अपने रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम करके। एग्जैक्टली मैंने भी ऐसा ही किया, मेरे को ये टिकट पड़ा मात्र अट्ठारह सौ रुपये का। तो नोट कर लीजिए, अट्ठारह सौ रुपये में मेरे आने जाने का टिकट हो गया गुवाहाटी तक का। माइंड करिएगा, गुवाहाटी के आगे भी आपको खुद ही ट्रैवल देखना होगा। अब आपको ये डिसाइड करना है कि आप गुवाहाटी पहुंचने के बाद ग्रुप में ट्रैवल कर रहे हैं या फिर सोलो ट्रैवल कर रहे हैं। बजट अप्रॉक्सीमेटली दोनों का सेम ही बनेगा। मैं आपको बताता हूँ कैसे बनेगा। अगर आप सोलो ट्रैवल कर रहे हैं तो प्रेफर करिएगा वहाँ लोकल ट्रांसपोर्ट के थ्रू ट्रैवल करें, और अगर आप सोलो ट्रैवल नहीं कर रहे, ग्रुप में ट्रैवल कर रहे हैं तो सेल्फ ड्राइव गाड़ियों को रेंट करना बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। मैं जब गया था तो मैं वहाँ पर अपने कज़न्स के साथ गया था, इसलिए हमारे पास चार लोग थे। एंड उस केस में अगर हम सोलो ट्रैवल की तरह वहाँ पर टैक्सियाँ बुक करते तो शायद हमें महंगा पड़ जाता, या फिर शेयर्ड कैब लेते तो फोर इंटू जो फेयर है आपका शेयर्ड कैब में करें तो वो भी हमें ऑलमोस्ट सेम ही पड़ जाता है। इसलिए हमने वहाँ पर जूम कार बुक करी थी। अब जूम कार आपको पाँच दिन के लिए आराम से छः साढ़े छः हज़ार रुपये में मिल जाती है। और ऐसा मानते हैं कि आप दो लोग हैं, हम चार थे, आप दो हैं, तो पाँच दिन के लिए छः हज़ार रुपये में जूम कार यानी कि थ्री थाउजेंड पर हेड में आपको आराम से एक ऐसी गाड़ी मिल जाएगी जिसे आप कहीं भी लेके जाएं, फ्रीली लेके जाएं और आपसे कोई पूछने वाला नहीं है। इन केस ऑफ सोलो अगर आप शेयर्ड टैक्सीज या शेयर्ड वहाँ पे मोड यूज़ करेंगे तो गुवाहाटी से मेघालय, सोहरा, Cherapunji जो मेन लोकेशन है वहाँ तक जाने के लिए आपको पाँच सौ से छः सौ रुपये पर हेड का चार्ज देना होगा और आप वहाँ पहुँच जाएंगे। तो अगर आप अब टैक्सी ले रहे हैं सोलो के उसमें तो भी आप छः सौ रुपये में पहुंच रहे हैं। अब वहाँ पर आप सेल्फ ड्राइव कार ले रहे हैं तो तीन हज़ार रुपये डिवाइड बाई टू मतलब पंद्रह सौ per head for five days. तो ये आपका छः सौ में आप सोहरा पहुँचे और वहाँ पे लोकल ट्रैवल मिला के अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह सौ रुपये में भी आप वहाँ पे ट्रैवल कर लेंगे और शेयर्ड में भी आपको उतना ही पड़ेगा। तो अभी तक आपका जो टोटल ट्रैवलिंग कॉस्ट बनी वो बनी eighteen hundred rupees for the flight tickets and उसके साथ साथ पंद्रह सौ रुपये for the local taxi and buses जो आप वहाँ पे यूज़ करेंगे। तो थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ में आपका ट्रैवलिंग तो सॉर्ट हो गया। अब मेन चीज़ जो वहाँ पे आएगी आपको रिक्वायर्ड होगी वो होगी होटल्स, खाना और वहाँ पर जो लोकेशंस हैं वहाँ के टिकट्स। तो मोस्टली uh, आपको जो होटल्स या फिर होम स्टेज की अगर बात करें, अगर आप सोलो हैं तो डेफिनेटली होम स्टे पे जाएं, वो आपको seven hundred to eight hundred rupees में अच्छी खासी क्वालिटी वाले होम स्टेज आपको मिल जाएंगे पूरे मेघालय में। लेकिन अगर आप दो लोग हैं तो आप होटल भी प्रेफर कर सकते हैं क्योंकि होटल भी फिफ्टीन हंड्रेड की रेंज में बड़े अच्छे मिल जाते हैं वहाँ पर स्टे करने के लिए और अच्छी लोकेशंस पे। ऐसा भी नहीं कि आपको आउटर में रुकना है, आप बिल्कुल सिटी सेंटर में जाकर रुक सकते हैं। हमने वहाँ पे जब बुक किए थे तो हमें पंद्रह सौ की रेंज में तो बहुत सारे होटल्स मिले, लेकिन हम चार लोग थे तो हमें ढाई से तीन हज़ार रुपये में चारों लोगों का स्टे बड़े आराम से मिल जाता था और कई में तो फूड भी इंक्लूडेड होता था जिसमें डिनर और मॉर्निंग ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड था। तो अगर कुछ ऐसी डील आपको मिलती है जो पंद्रह सौ रुपये में ब्रेकफास्ट भी मिला है तो आपका खाने का खर्चा भी और कम हो जाएगा। बट हम कंसीडर करके चल रहे हैं कि ऐसा नहीं है, आपको सात सौ आठ सौ रुपये का होम स्टे ले रहे हैं या फिर पंद्रह सौ का रूम ले रहे हैं, उसमें खाना इंक्लूडेड नहीं है। तो खैर उस केस में अब क्या होगा, अब आपको खाने की कॉस्टिंग अलग से निकालनी पड़ेगी। अब यहाँ पर हम सेवन फिफ्टी ऐसे होता है, फिफ्टीन हंड्रेड को डिवाइड करें वन पर्सन पे, और हम वहाँ पर फोर नाइट्स रुकने वाले हैं। फॉर फाइव डेज हम टूर प्लान कर रहे थे, तो फोर नाइट्स रुकने के लिए हम इंटू फोर कर देते हैं तो अराउंड ट्वेंटी एट हंड्रेड rupees बनता है। यहाँ पर आप थ्री थाउजेंड रुपीज़ के आसपास अपने स्टे का खर्चा और ऐड कर लीजिए। तो पहले हमारा था थर्टी टू हंड्रेड, फिर हमने थ्री थाउजेंड और ऐड कर दिया, तो now it is sixty two hundred और कुछ मिसलेनियस खर्चे जो हम नोटिस नहीं कर पा रहे, तो let's make it sixty five hundred. अब सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपका खाने का हो गया, रहने का हो गया, घूमने का हो गया। खाने का थोड़ा सा अभी और हम डाइसी कह सकते हैं क्योंकि कई होटल्स में नहीं मिलेगा, तो खाने का और ऐड करेंगे। तो सिक्सटी फाइव हंड्रेड में आपका आना जाना रहना तो हो गया। अब खाने की बात करें, वहाँ पे अगर आप लोकल फूड खाएंगे तो लोकल फूड अप्रॉक्सीमेटली एक बंदे के लिए डेढ़ सौ से दो सौ की रेंज में बड़े आराम से मिल जाता है एक टाइम की मील। तो आप वहाँ पे चार दिन रुकने वाले हैं एंड जब आप ट्रैवल कर रहे होते हैं मोस्टली आप दो टाइम की मील खाते हैं और दिन में आप कुछ भी हल्का फुल्का खा के घूमते रहते हैं। तो दो टाइम की मील मैं फाइव हंड्रेड ले लेता हूँ, एक टाइम में आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ की मील खा लेंगे, हालांकि ऐसा नहीं है आप दो सौ से ढाई सौ रुपये की खाएंगे, बट फिर भी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की खा लेंगे। तो आप one thousand rupees per day के हिसाब से फोर थाउजेंड और ऐड कर लीजिए।
सो, आप ये अब कैलकुलेट करेंगे sixty six thousand plus four thousand यानी कि टेन थाउजेंड रुपीज़, दस हज़ार रुपये में आपका आने जाने का हो गया, रहने का हो गया, वहाँ पे घूमने का हो गया और उसके साथ साथ खाने का भी इंतज़ाम हो गया। अब कुछ लोग यहाँ पे आर्ग्यूमेंट ये करेंगे कि जो हम लोकेशंस पे जा रहे हैं वहाँ पे घूमने के टिकट बहुत ज़्यादा लगते हैं। ऐसा नहीं है, अगर आप वहाँ घूमने जा रहे हैं टिकट ज़रूर लगते हैं, लेकिन प्रेफर करिएगा कि आप वहाँ पर अपनी ट्रिप वीक डेज पे प्लान करें। वीक डेज पे नॉर्मली टिकट्स बहुत सस्ते होते हैं, वहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ से ऊपर बहुत ही रेयर केस में आपको कोई टिकट कहीं पर भी पे करना होगा। सो वीक डेज में जा रहे हैं आप, पाँच से छः लोकेशन आप कवर करेंगे और हंड्रेड रुपीज़ के ज़्यादा फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड आप वन थाउजेंड रुपीज़ और जोड़ लीजिए तो आप इलेवन थाउजेंड रुपीज़ में पूरा का पूरा मेघालय घूम सकते हैं बिना किसी फिक्र के। सो, अगर मैं अपने एक्सपेंस की पर्टिकुलरली बात करूं, अगर आपने हमारी सीरीज़ देखी हो और नहीं देखी तो डेफिनेटली देखिए, अच्छी सीरीज़ है, आपको पसंद आएगी और आप थोड़ा ज़्यादा बेटर तरीके से प्लान कर पाएंगे उस सीरीज़ को देखकर कि आप किन किन लोकेशंस पे किन किन डेज़ के हिसाब से प्लान कर सकते हैं। और हमने तो मेघालय के साथ आसाम भी कवर किया था और मेरा टोटल एक्सपेंस आया था सिर्फ तेरह हज़ार रुपये पर हेड का और फॉर सेवन डेज़। मैं ये वीडियो फाइव डेज़ के लिए बना रहा हूँ because मैं मेघालय की पर्टिकुलरली बात कर रहा हूँ, और अपनी अगर बात करूँ तो मैंने असम काजीरंगा भी कवर किया था in seven days for thirteen thousand rupees. खैर वो आपको जानना है कैसे किया था तो आप डेफिनेटली सीरीज़ देखें, आप समझ जाएंगे। मेघालय के लिए ten thousand rupees is sufficient अगर आप बाय एयर वहाँ पर ट्रैवल करना चाहते हैं। और अगर आप अपनी लोकेशंस को थोड़ा सा लिमिट कर लेंगे, मेन मेन लोकेशंस चूज़ कर लेंगे कि आपको बस इन्हीं जगहों पर जाना है, तो आप डेफिनेटली इसे दस हज़ार से भी कम में कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव आपको लगी होगी और आपको पसंद भी आई होगी। और अगर आपको ये पसंद आई और आप यहाँ तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो definitely give it a thumbs up, इसे लाइक करें और सबके साथ शेयर करें, because जो भी मेघालय जा रहा है उसको पैसे बचा के जाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।